नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा stock है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Tejas networks लिमिटेड। क्या इस कंपनी को बाई करके चलना चाहिए, क्योंकि यह कंपनी तो काफ़ी ज़्यादा भाग चुका है। आप देखेंगे इसका फिफ्टी टू वीक लो हुआ करता था 67.65 का और इसने अपना हाई बनाया था 472.15 का, यानी कि एक छोटी सी कंपनी जो सौ रुपए के भी नीचे चला करती थी वो पाँच सौ रुपए के पास पहुंच चुका है। तो क्या इतना ऊपर भागने के बाद इस कंपनी को बाई करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए? कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यह कंपनी क्लोज हुआ है चार सौ अट्ठाईस रुपए में। जब तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। ये मैंने चार्ट लगा रखा है इस कंपनी के पिछले पांच सालों का था। अगर पिछले पांच साल के आप चार्ट को देखेंगे तो जिस हिसाब से यह कंपनी मूवमेंट करते हुए आगे बढ़ा है, आप देखेंगे जिस हिसाब से यह कंपनी भारी गिरावट के साथ उसके बाद अगेन बाउंस बैक किया और अपना ऑल टाइम हाई बनाया, तो ऐसे में इस कंपनी का जो एक सपोर्ट लेवल बनता है वो यहाँ पे भी बनता है। यानी कि अगर यह कंपनी यहाँ से करेक्ट होना स्टार्ट होता है और भारी करेक्शन आता है तो इस कंपनी के लिए सपोर्ट्स लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और इस कंपनी के अगर फ्यूचर की बात करें तो मुझे लगता है कि इस कंपनी का फ्यूचर आगे चल के आपको काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं वो लोग बाई करके चल सकते हैं, लेकिन जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं उनके लिए शॉर्ट टर्म का हम चार्ट भी देख लेते हैं। दोस्तों, अगर इस कंपनी के चार्ट से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल की बात करें तो मुझे लगता है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न इस कंपनी के लिए काफी इंपॉर्टेंट डिटेल होगा। दोस्तों, अगर एफ I Is के होल्डिंग की बात करें तो आप देखेंगे जून दो हज़ार इक्कीस में उनकी जो होल्डिंग है वो है बीस दशमलव बत्तीस परसेंट की। अगर डी I Is की होल्डिंग की बात करें तो आप देखेंगे seven point three eight percent का आपको डिटेल देखने को मिल जाएगा। जबकि अगर पब्लिक के होल्डिंग की बात करते हैं तो आप देखेंगे पब्लिक की होल्डिंग seventy two point three zero percent का डिटेल देखने को मिलेगा। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के शॉर्ट टर्म के चार्ट की बात करें तो जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री कर चुके हैं या फिर करने की सोच रहे हैं उनके लिए ये डेटा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप देखेंगे ये कंपनी यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रही है बार बार, यानी कि इससे पहले भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद इस कंपनी में करेक्शन देखने को मिला, उसके बाद यह कंपनी कुछ दिनों तक कंसोलिडेट करने के बाद अगेन बाउंस बैक किया तो सेम लेवल पे फिर से रेजिस्टेंस फेस करके गिरावट कंटिन्यू होना स्टार्ट हो चुका है। तो क्या यह कंपनी फिर से उसी लेवल के पास जाकर सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा? लेकिन नहीं, उससे पहले इस कंपनी का एक और सपोर्ट लेवल बनता है जो कि तीन सौ चौरानवे रुपए के पास में बनता है, जो कि इक्कीस दिनों के ई एम ए का भी लेवल है। तो अगर यह कंपनी इन लेवल्स के पास सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करता है तो इस बार आपको काफी भारी ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर यह कंपनी फिर से उसी लेवल पे जाता है, यानी कि तीन सौ पचहत्तर रुपए के पास जाने की कोशिश करता है या फिर उसके नीचे अगर जाता है तो तीन सौ पचास रुपए के पास जाने की कोशिश करता है, तो फिर से इस कंपनी के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा ये लेवल्स, जो कि चार सौ रुपए के पास का है। जो लोग इस कंपनी में शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री करना चाहते हैं वो पहले इस कंपनी का एक सपोर्ट लेवल बन जाने दे, यानी कि यह कंपनी अगर अपने 21 दिनों के ईएमए पे सपोर्ट लेती है तो उस पर जब सपोर्ट लेकर बाउंस बैक करना स्टार्ट करेगा तो फिर आप चाहें तो बाई कर सकते हैं, या फिर इस कंपनी में अगर ब्रेकआउट आता है तो फिर उस लेवल पे भी आप बाई करके चल सकते हैं, क्योंकि ब्रेकआउट आने के बाद इस कंपनी में आपको पाँच सौ बीस रुपए से लेकर पाँच सौ पचास रुपए तक का टारगेट देखने को मिल जाएगा शॉर्ट टर्म में। तो मेरे ख्याल से इन लेवल्स के लिए आप इस कंपनी में इंटर हो सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इंटर होते हैं तो आपको अपना स्टॉप लॉस जरूर से जरूर लगाकर चलना चाहिए। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना चाहिए, तो सेम लेवल पे आप लगा सकते हैं, यानी कि तीन सौ चौरानवे रुपये पे इस कंपनी का सपोर्ट लेवल बनता है, तो आप चाहे तो तीन सौ नब्बे रुपये के पास अपना स्टॉप लॉस लगाकर आगे के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.